नमस्कार मैं प्रोफेसर रामन द्यादो मेरे यूटूब चैनल स्टेडिसिफ विद रामन द्यादो में आपका स्वागत है आज हम जो आपको पढ़ाने जा रहे हैं वो कंटेंट है थियोरी ओप लिकुड क्रिस्टिल लिकुड क्रिस्टिल के सिध्धांद उनसे िचिधांदे जिसके अदार पर हम लिकुड क्रिस्टिल जो गुड़ दर्साता है उनको समझा सकते हैं जो मुख्य जो थियोरी है वो है लिकुड क्रिस्टिलों का समोशिधान लिकुड कृस्टलों का समूज सिधान उसको इंगलिज में कहते है इस थिवरी में समझाया गया है कि जो लिकुड कृस्टल है उसमें आनों के समूँ उपस्तित होते हैं आणू किस रूप में होते हैं आणू गुर्प के रूप में समू के स्वान के रूप में होते हैं और प्रतेक स्वान में प्रतेक समू में आणू समाना अंतर करम में वर्ष्थित होते हैं पुनिसुली जी इस शिद्धान्त क्या बताता है यह शिद्धान कहता है लिकुड किस्टिल में जो अणू होते हैं वो विभिन समों के रूप में होते हैं और प्रतेख समू में अनू समानत्र कर्म में विवस्तित होते हैं जान दीजी जैसे वी गुरूप है यह एक समू है इसमें समानत्र कर्म यह अनू विवस्तित हैं दूसरा यह गुरूप है इस में देखिए इस प्रकार से ये आनुग विश्टित हैं ये ग्रूप दूसरा ग्रूप तीसरा चुथा पान चुथा पान चुथा चुथा शड़ा साथवा इस तरह से इस ग्रूप से आनुगों के ग्रूप से और आनुग प्रते ग्रूप में समाहित तक्रम विश्टित होते हैं इसको द्यान दीजिए यह सिद्धान इबोस नामत में गैन दिया था इस सिद्धान में बताया गया है कि लिकुड क्रिस्टल में उपस्तित आव में आउं विविन समू जो मैं बता चुका में समाना तर क्रम में व्योस्तित रहते हैं लेकिन विविन समू में आपस में कोई व्योस्ता नहीं होती जो एक गृफ्प ग्रुप बव यह इ MKC is a new date कोई व्योस्ता नहीं होती कोई किस रूप में होता कीसी किन नरुता को में किस था प्रतेक समू एक लगू क्रिस्टिल की भाती आतर्ण करता है और ये समू लिकुड क्रिस्टिल के संपूर भाग में एवस्तित रूप से फैले रहते हैं कि समूं दाजिक प्रस्टित रूप से फैले रहते हैं लिकुड क्रिस्टिल में उपस्टित इन समू की सीमा दुआरा प्रकास के स्केट्रिंग होता है एक सम्हों दूसरा सम्हों तीसरा सम्हों इन सम्हों की जो सीमा है एक सम्हों दूसरे सम्हों से सीमा से तच होगा वो क्या करती है सीमा है यह प्रकास का प्रिकिर्ण करती है प्रकास को स्कैट्रिंग करती है जिससे लिकोड क्रिस्टिल स्थेंदोटी दिखाई जान है अगेगतें अधीयां कर्वक्रिफ रिखाई देठी उर्यकला के सब्पे Hayır फिखाई D आविल एक द्रव की दिखाई देता है यह तो प्रतेक समूँ अपने आप में पारदस ही होता है जहां दी प्रतेक समूँ अपने आप में तो पारदस ही होगा ट्रांस्परेंट लेकिन जो संपूर्व होता है जो लिकुड क्रिस्टिल कलाता है अविल द्रव है उसे में ट्र करती है संपूर दरव क्रिश्टल इसी प्रिकरन के कारण हमें कैसे दिखाए देता है ने दिखाई देता है आप समझ गया निए कि प्रिकास के प्रेक संभू अपने आप में तो पारदर्शी होता है लेकि जब प्रतेक संभू संपूर त्रोम में फैले रहते हैं एवरेस्टेत रूप से तो उनकी सीमाओं से प्रकास का त्रिकिन होता है हमें ये तर्विट आवल द्रश दिखाई देता है जैसे हम इनका टैंप्रिजर बढ़ाते हैं लिकुड क्रिस्टिल के अणू की गति निरन त प्रते हैं जिसके बढ़ा सुरूख विमिन संहूंग के अंगं एक दूसरे में मिलते रहते हैं जैसे से तेमसर बढ़ाते हैं तो तो एक मिलते जिससे समूं का आगार ताब बढाने के साथ साथ छोटा होता लगता है ज़िए प्रैकर बढाते हैं तो औरों के गती बढ़ती और एक गुरूप से दूसरी गर्व में प्रिवस्ट करते हैं और प्रिकार अगार चोटा होता जाता है और एक निश्चित और समूग बहुत सोटे हो जाते हैं बहुत छोटे हो जाते हैं फॉर प्रिकार में बन कर देते हैं ऐस है यह और द्सके में Skip ऐस सब्सक्री निर्ग अनदा दराव में जाता कि प्रिकार चाहर वे उत्सक्झ lottery भूब में पर जाता है टेंपरेशर बढ़ाया बढ़ाने से गुरुफ समूद छोटे होते आगे चोटे होते आगे तो प्रिकास का प्रिकेंट बंद कर देंगे और एक ताप पर यह लिकुड क्रिस्टल पिल्कुड ट्रांस्वरेंड द्रोव पारदसी द्रोव जोसको हम सामान द्रोव कह सकते हैं होते हैं समदैसिक होते हैं जबकि लिकुड क्रिस्टल क्या होता है विशंदैसिक होता है जबकि लिकुड क्रिस्टिल एन आइसोट्रोव विशंदैसिक का गुण द्रसाते हैं सभी जानते हैं बता चुके लिकुड क्रिस्टिल में उपस्तित प्रतेग समूं में कई एक द उसमें जो अनु तो उते हैं फ़रोड़ मोज़त्तिथ हम्हें लोग ढम समाहक तरुक्तित प्रतेगों ग्रुप में जो होते हैं उस प्रकार अलग अलग समुवर्क में अम इसलिए लिकुड क्रिस्टिल की प्रकृती क्या होती है विशम दैसिक होते हैं कि यह कारण है अगर लिकुड क्रिस्टिल विशम दैसिक होते हैं कि जटी प्रकृते हैं इसमें प्रेज कृते हैं तो को आपकला यहां ही मुझे विशम दैसिकता फेलियां यदि इस स्वर्च द्रव को थंदा किया जाए तो उसी ताप पर स्वर्च द्रव में तर्विडिटी आ जाएगी और वह पुन है लिक्वर्ड क्रिस्टिल कहलाएगा वापिस है कि आउग इसको थंदा करें तो उसी ताप पर वापिस इसमें किया जाएगी इंट्रविडिटी आ जाएगी और वापिस वर लिक्वर्ड क्रिस्टिल में परिवर्टित हो जाता है तो ये गुड थियोई थी समूसित दहांदा लिकुड क्रिस्टल में किस तरह से आउन्ण इसमें लिकुड कृस्टल में गुड में रहता है स्वाँ के रूप में रहता है ये ग्रूप में इस प्रकार से वे उस्तित है, इस ग्रूप में इस प्रकार से वे उस्तित है, ये इस तरह से दूसरा ग्रूप है, इस तरह से ये ग्रूप पूरे क्रिस्टिल में फैले रहते हैं और एवेस्टिक ग्रूप से फैले रहते हैं, जिस कारण से ये प्रकार से प सब्सक्राइब कीजी और लाइक कीजी और मेरी पुष्टक जो बुक्स चलती है बोन अप्रिकाशन अलवर से आप पढ़िए वो आपके कंप्रिशन काम आएगी और केमिस्ट्री के जो जो यूनिस्ट्री में पढ़ते हैं या को लिए पढ़ते हैं उसलिए काम आएगी बस टोप लग थेंक यूले मचे